हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल आरेस नोट्स आज का मारा टोपिक है वन्या जीव स्रक्षन अधिनियम 1972 आज हम इसके बारे में विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे आसा आपको वीडियो पसंद आएगी पसंद आई तो इसको लाइक करें सब्सक्राइब करें और नोटिकेशन बैल को जरूर दबाएं जिससे आने वाले वीडियो की सुचना आपको मिलती रहे आईए वीडियो शुरू करते हैं वन्यजीव स्रक्षन अधिनियम 1972 क्या कहता है बारत सरकार ने देश के वन्यजीवन की रख्षा करने और पर भावी डंग से अवेद सिकार तसकरी और वन्यजीवन और उसके वित्पन के अवेद वपार को निंतरित करने के उदेशेशे वन्यजीव स्रक्षन अधिनियम 1972 लागू किया था यानि सिकार पर पतिबंद लगाने और वेद वपार को रोकने के लिए ये बनाया गया था आईए इसके उदेशे पढ़ते हैं वन्यजीव स्रक्षन अधिनियम के उदेशे अधिनियम के तहट किसी भी दोसी को दंडित करने के लिए कानून प्रवर्तन अधिकारियों को वेवपक अधिकार देना राष्ट्रे पारकों और वन्यजीव ब्यानों की स्थापना करना अनुसूची अधिनियम के अनुसूची एक और अनुसूची दो के दूसरे भाग वन्यजीव वन को पूर्ण सरक्षन परदान करते हैं इसलिए इसमें कटोर्थम सजा का परावदान है। अनुसूची तीन और अनुसूची च्यार भीवन्य जीवों को सरक्षिन परदान करती है। किन्तु इनके लिए निर्दारित सजा बहुत कम है। वह उनुसूची पांच में वे जानवर सामिल हैं जिनका सिकार हो सकता है। जबकि उनुसूची च्यार में सरक्षित पोदों की खेती और रोपन पर रोख है। इसका पिस्तार जम्मू कस्मीराज्य के सिवाए संपून बार्थ पर है। यानि ये अदिनियम पूरे बार्थ पर लागू होगा सिवाए जम्मू कस्मीर के। इस अदिनियम के मुखे प्रावदान निमिलत है। संकट गरस्त वन्य प्राणियों की सूची बनाना जधां उनके सिकार पर परतिबंद लगाना। इसका पहला एदिनियम का प्रावदान है। दूसरा है संकट गरस्त पोदों को स्रक्षिन प्रदान करना। राष्ट्रे चीडियागरों तथा ब्याणों में मुलबूत सविदाओं को बनाए रखना तथा प्रबंद ववस्था को बैक्तर बनाना। इसका चोथा है लुप्त फोती परजातियों को स्रक्षिन देना तथा उनके अवेद वपार करोकना। पाचवा है चीडियागरों वै अभ्याणों में वन्सवर्दी कराना, वन्य जीवन के लाबों की जानकारी का शिक्षा के माध्यम से प्रचार करना। केंद्रेश चीडियागर प्रादी करन का गठन करना, वन्य जीवन प्रामर्स बूर्ड का गठन उसके कार्य था अधिकार सुनिश्चित करना। इसमें सजागा प्रादान है, आई देखते हैं, अधिनियम के तहट बने नियम या सर्तों के उलंगन पर तीन वरस तक का कारवास या अर्थदंड जो 25,000 रुपे तक हो सकता है। वन्य प्राणी के मास आधि के संब्द में किये गए प्रादिया, अभ्यारने अराष्टे उद्यान में सिकार करने पर, अथवा उसकी सीमाओं में प्रिवर्तन करने पर, कारवास जिसकी सीमा तीन वरस से कम नहीं होगी, इन्तों जिसका विस्तार साथ वरस तक हो सकता है, वह जुरुमाना भी 10,000 रुपे से कम नहीं होगा, यानि तीन से साथ वरस तक की सजा होगी और जुरुमाना भी 10,000 से चैदा ही होगा, उप्रोथ अपराद में उप्योग के जाने वाले फंदा, उजार, हतियार, वाहन, जहाज या अन्य वस्त में राजसात की जाएंगी, तथा ऐसे वक्तियों को, यदि कोई अनुगपती लाइसेंस प्राप्त हो, तो उसे नरस्त किया जाएगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अनदर क्वैरिज के लिए, आप मेरी इंस्टा ऐडी, मेरी फेस्बूक ऐडी, और जीमेल आएडी पे स्वाल भी कर सकते हैं, तो मिलते हैं, धन्यवाद.